हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे, Nitesh Kanojiya यूट्यूब चैनल पे। तो बहुत ही आ, सारे फ्रेंड्स का और मेरे दोस्तों भाइयों का रिक्वेस्ट था कि सर एक अच्छा सा वीडियो बना दीजिए फिर से, कि जिससे कि हम लोग देख सके अच्छी तरह से। तो लोगों के रिक्वेस्ट पे ये मैं फिर से मैंने एक दस बाई चालीस का हाउस प्लान का वीडियो मैंने अपलोड कर रहा हूँ फिर से। तो आप देखिए और एंजॉय कीजिए। ये फ्रंट डोर है, एंट्री पॉइंट, सबसे पहले लास्ट एंट्री। ये शुरुआत में आगे से दो से दो फीट का हाइट है रोड लेवल से, और एक स्टेयर है, और फिर ये डोर, मेन डोर देख सकते हैं आप लोग, ये मेन डोर है। और ये दस बाई फोर्टी का है, तो समझ लीजिए कि सत्रह चालीस फुट का घर है, तो सत्रह सत्रह छोड़ दिया था हमने और बीच में से छः फुट का स्टेयर निकाल लिया है। तो ये जो है यहाँ से ये छः फुट का जगह में स्टेयर दिख रहा है, तीन फुट का इधर और तीन फुट का ये। और ये बीच में जो है यहाँ पे खाली सी स्पेस निकल आई है, देखिए। ये उधर से ये टीवी यूनिट है, ये सोफ़ा है, और ये देखो घर को इस तरह से डिज़ाइन किया हुआ है कि अगर दिन में है तो दिन में भी लाइट चालू करने की ज़रूरत नहीं होती है। वेंटिलेशन और सूरज प्रकाश हवा आराम से अच्छे से मिल रहती है, और उसका उजाला भी दोपहर में बहुत अच्छा आता है आगे वाले हॉल में। उसी तरह पीछे देखा जाए तो पीछे देखो, पीछे भी अभी कोई भी लाइट चालू नहीं है, लेकिन फिर भी हवा उजास बहुत अच्छे से आ रहा है। और ये थोड़ा छोटा सा गैप निकला है, तीन बाई तीन का जो दादरा लिया है उसका छवि एक तरफ ये देखो इतना सा स्पेस है तो किस, किसी भी चीज़ मतलब हम कुछ भी रख सकते हैं हमारा। और ये किचन देखिए, ये किचन की ओर जा रहे हैं हम लोग। हम्म, ये देखिए। ये पूरा किचन का व्यू है इतना। किचन हमारा दस बाई दस का है। देखिए ये किचन है और ये बाथरूम, ये ओ टी एस है। ओ टी एस के नीचे ये छोटा सा चौकड़ी वौकड़ी टाइप है जो बर्तन वर्तन धोने के लिए काम आता है हमें। और ये साइड पे इधर ये हमारा बाथरूम है और ये साइड पे वॉश बेसिन लगाया हुआ है और ये बाथरूम अंदर जो अटैच है। ये देखिए। अभी हम फर्स्ट फ्लोर पे जाते हुए ये पूरा स्टेयर का व्यू है इतना। देखिए ये हम स्टेयर पे जा रहे हैं ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे जाते हुए। यहाँ पे ऊपर दो रूम है, एक इस तरफ भी रूम है, ये दादरा के इस तरफ और दादरा के उस तरफ, मतलब दोनों तरफ एक एक रूम ले लिए हैं। दस बाई दस के रूम है। जो ये फर्स्ट रूम है ये, ये बारह फुट का रूम है, बारह फुट का रूम है और बाथरूम है ये इधर यहाँ पे अटैच। देखिए इस तरफ से, मतलब ये पलंग भी बेड भी देखा जाए तो छः बाई छः का बेड है। छः बाई छः का बेड रखने के बाद भी मतलब इतना स्पेस हमें मिल, मिलता है। ये देखिए छः बाई छः का बेड है, उसके बाद भी हमें ये स्पेस इतनी मिल रही है। देख सकते हैं आप लोग, मतलब काफ़ी बड़ा स्पेस है। ऐसे कोई दिक्कत नहीं आती कि भाई इस पे दस बाई चालीस के प्लान में अगर दो तरफ रूम निकालते हैं तो कोई बेडरूम में कोई स्पेस का इश्यू है, ऐसा कुछ नहीं है। देखिए ये बाथरूम है, बाथरूम हमारा पाँच बाई पाँच का है। जो मतलब बाहर जो नीचे ग्राउंड फ्लोर पे जो बाथरूम था उसी के एग्जैक्ट ऊपर बाथरूम बनाया हुआ है। लेकिन नीचे वाला जो बाथरूम था वो छः बाई चार का था और ये पाँच बाई पाँच का बाथरूम है ऊपर। देखिए अभी हम आपको दिखाता हूँ दूसरा रूम। ये देखिए, ये यहाँ से दूसरा रूम, ये ऊपर जाने के लिए है। पहले हम आप लोगों को ये सेकंड रूम बता देते हैं। सेकंड रूम में देखा जाए तो ये देखिए, मैं लाइट्स चालू कर देता हूँ ऑन अभी। ओके, हम्म, तो देखिए ये ऊपर मैंने कोई पीओपी नहीं करा के रखा है। ये सिंपल सा जो बोलते हैं कि सीलिंग जो छत पड़ती है, छत पर पड़ने के समय इलेक्ट्रिशियन को बोल दिया था कि भाई ऐसा कुछ हमें करना है, लाइट लगानी है, तो वो उस टाइप का कुछ लगा दे बॉक्स। तो उसने बॉक्स डाल दिया था, तो उसी समय ये चार लाइट सिर्फ लगा दिया है बस। और ऐसा पीओपी कुछ पीओपी नहीं किया हुआ है हमने। ये देखिए, ये जो मेरा रूम है ये एक्चुअली साढ़े दस फुट का है। साढ़े दस फुट का इसलिए because ये फ्रंट की तरफ है और बाथरूम में आगे का थोड़ा जो व्यू बनाने के लिए मेरा जो ये बाथरूम है अंदर अभी अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ, वो छः बाई चार का है। ये देखिए, अंदर की स्पेस छः बाई चार की मिलेगी हमें, बाथरूम की स्पेस छः बाई चार का मिलेगा। ये देखिए, उसकी वजह से क्या है कि बाथरूम को थोड़ा बाहर से बनाने की वजह से थोड़ा रूम छोटा हो गया है, लेकिन फ़िलहाल ऐसी कोई दिक्कत है नहीं रूम में, काफ़ी अच्छे से हमें स्पेस मैनेज कर किया है। ये देख सकते हैं आप लोग। अभी थोड़ा काम आर्किटेक्चर की तरफ से बाकी है, पेंडिंग है अभी, सो वो अभी नहीं हो पाया है, तो बहुत ही जल्द वो काम हो जाएगा पूरी तरह से। ये देखिए, ये गैलरी है। गैलरी इतनी है कि यहाँ पे दो लोग आराम से खड़े हो सकते हैं। ये देखिए, ये ऊपर का व्यू है, यहाँ पे भी कंसील, ये ऊपर लाइट्स लगाया हुआ है। ये रहा, ये इस तरफ से। ये देखिए, ये जो बाहर जो निकाला हुआ है ना, नौ इंच की जगह छोड़ी हुई है, उसके वजह से मेरा रूम थोड़ा सा छोटा हो गया है। ये देखिए, ये इतना।
ये पूरा रूम का व्यू है, देख सकते हैं आप लोग। अभी हम चलते हैं सबसे ऊपर बालकनी टाइप। बालकनी तो समझ लीजिए बालकनी कैबिन है ऊपर, कैबिन बोल सकते हैं, लेकिन और उसके समझ लो आधा एक रूम ही हो गया कि because उसकी हाइट कम है, सात फुट की हाइट रखी है कैबिन की। कैबिन का हाइट सात फुट का रखा है। अभी यही दिखाते हैं आप लोगों को। ये देखिए, ये रहा, ये कैबिन है हमारा। समझ लीजिए नीचे जो बारह फुट का रूम था बस उसी के ऊपर ही ये बना दिया है एग्जैक्ट, लेकिन ये दस फुट का सिर्फ रखा है हमने, इतना बड़ा नहीं किया है because airport है, एयरपोर्ट के इश्यूज़ भी हो सकते हैं, मतलब उसी के ध्यान में रख को रखते हुए हाइट इश्यू के वजह से हाइट कम रखा हुआ है। ये देखिए सबसे नीचे जो किचन था ना, बस वो किचन एग्जैक्ट किचन का ही नाप है, दस बाई दस का रूम है ये। तो ये सिंटेक्स है एक हज़ार लीटर का, और ये यहाँ से ये ओ टी एस है, देखो ये ओ टी एस पूरा नीचे से वेंटिलेशन के लिए, जो बहुत ही अच्छी तरीके से हवा उजास हमें मिलती रहती है। ये देखिए अभी ये जो घर है इसमें बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो आर्किटेक्चर के वजह, आर्किटेक्चर ने जो किया है डिज़ाइन, उसके काफ़ी चीज़ें ख़राब हुई है और कुछ चीज़ें हैं जो सही भी है, लेकिन बहुत सी चीज़ें इसमें ख़राब कर दी है, जैसे प्लम्बर का काम है और ये टाइल्स वर्क है, बाथरूम वर्क है, बहुत सी चीज़ें और जैसे कि वायरिंग है, इलेक्ट्रिशियन का काम है। ज़्यादातर कोई भी काम अच्छा हुआ है, लेकिन बहुत से काम में ऐसे उसने गड़बड़ की है, तो मैं इसका एक अलग से वीडियो बना दूंगा आप लोगों को देखने के लिए कि भाई कौन सी चीज़ें में डिसएडवांटेज उसने रखा हुआ है, कौन सी ने मतलब नहीं अच्छी तरीके से नहीं किया हुआ है। तो मैं उसको आपको एक अलग से वीडियो बना के रख दूंगा, तो आप देख लीजिएगा। तो ये अब ये पूरा ऊपर है, छत के ऊपर का ये सीलिंग है, देखिए ये पूरा व्यू। ये बड़ौदा शहर है, बड़ौदा सिटी गुजरात में, जो आप लोग देख सकते हैं यहाँ का व्यू। ये देखो, और ये पास में एयरपोर्ट है, एयरपोर्ट का व्यू यहाँ से बहुत ही अच्छा दिखता है।